हाई वेलकम डूमाइचैनल आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे मैं आपकी फ्रेंड चाहिए आज में आपका बहुत सारी नोग में ब्रहम होता है वह दूर करने वाली हूं लोग बाउन ने हमें बहुत कुछ सिखाया सारी दुकाने बंदो गई पालर्स बंदो गई ब में मिठाई बनाना भी सीखा और भी चीजे बनाना सीखा और एक बास सीखी जब पालर बंद हो गए तो प्रॉब्लम आई वैक्सिंग कैसे करवाएं हम सबको हाईजेनिक रहने की आदत होती है फिर मैंने लोग डाउन में सीखा शेविंग करना बहुत सारी लोग को ब्रहम डाने में ने सब्सक्राइब कर rehabilitation बहुत है हमारी ग्रोथ होती है उतनी ही ग्रोथा इत करो आ सब्सक्राइब कर सकते हैं बहुत सारे लोग सब्सक्राइब करेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी प्रेंट चलिए बताती हो किस तरह से में शेविंग करनी है जिसे बहुत सारे लोग करते ही यह बहुत इंपोर्ड़िंट इससे आपकी टैनिंग रिमूव हो जाएगी यह स्क्रविंग आप शुम मार्केक में बॉडी कर सकते हैं चोईस आपकी है मैं यह कॉफी का बॉडी स्क्रब यूज करने वाली हूं जो मैं घर में बनाया है आप यदि कहेंगे तो मैं अलग से वीडियो बना दोंगी वीडियो बहुत लंबा हो जाता इसलिए में आपसे बात आएने वाली वीडियो में जरूर करूंगी तो बताती जो कॉफी स्क्रब है यह आपकी टैनिंग को रिमूव कर देगा कॉफी स्क्रब के लावा बहुत सारे स्क्रब यूज कर सकते हैं और भी हमेट स्क्रब बनते हैं सबसे पहले हमें उस से को फीला करना है जहां कि हमें शेविंग करनी है उसके बाद लगा के जाती है वह भी नहीं होगी और हमारी शेविंग अच्छी तरह से होगी यह हमारी टैनिंग भी रिमूव करेगा यह मोस्ट इंपर्टन स्टैप है इससे स्किप नहीं करना है उसके बाद हम इसे क्लीन कर लेंगे जिलिक विनस का रेजर यूज करती हूं यह दोतरह क्या आप मेरा पुडाना अ कारि 55 यह वाला इसे गडुरी यह च्छाय आ यह वाला आ यह आप इसे 8 यह दो बारी ऊस्कुरिंग कर सकते हैं ने पुरी वाड़ी को करने के यह आप का काफी टायम चल जाता सब्सक्राइब करें чे शेविंग कैसे करने के हमेशा शेविंग आप कनीशनर का यूज़ करें सब्सक्राइब कता यूज ना करें योपके आपके पशुण भंग Mai Har बट कनीशनर का यूज़ करें इस तरह से हमें शेविंग पॉरम को लगा लेना है अची तरह से लगाना है है अची तरह से लगा लिजिए जहां भी आपको शेविंग करनी है उसके बाद रेजर को हलका स fleet करेंगे पानी में उसके बाद हमें बालो की अपूnh relyचAyे कुछ आना है hem और याहेजां छलाना या एक से लाइड के बात पानी में करना है dembenit मोरा थे लौकी एद आतों से केजिए नहीं तो कट लग सकता है深 अब आम ंए आपको तो को सकते हुआ तो इसboy नहीं करा सकते हैं मैं उसकी ग्रोथ होने का वेट करना पड़ता है पर रेजर से यह प्रॉब्लम नहीं है आपके कितने भी टाइनी हेर हो आप आराम से शेविंग कर सकते हैं इमर्जेंसी में दिल्कुल आराम से किजिए फ्रेंड्स ध्यान रखिए आपको कोल भी कट ना लगे इस तरीके से धीरे धीरे अपने हेर को रिमूब करना है इस प्रोसेस के बारे में कोई भी डाउट हो आपके मंद में आप मुझसे आराम से पूछ सकते हैं मैं अपने हाथ पर करके दिखा रही हूं आप किसी भी बॉड़ी पार्ट के हेर रिमूब कर सकते हैं शेविंग करने के बाद बॉड़ी लोशन लगाना ना भूलें फिर आपकी प्रॉब्लम दूर होने वाली है आप पारलर नहीं जा पारे आपके पास टाइम नहीं है अर्जेंटली कहीं से ट्राइब जरूर कीजिए अपने मेरे साथ जरूर कीजिएगा वीडियो पर दंद आए तो लाइक कर दीजिए मिलते हूं मैं आप सकती नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइट टेक केर